सोनो में लाइफ केर सेंटर का उद्घातन में जंडो तोलन कार्यक्रम के साथ लाइफ केर सेंटर ब्रांच का उद्घातन जमुई सोनो से सहयोगी वसीम अक्रम की रिपोर्ट, कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए जमुई जिला के प्रसित समाच सेवी सेह डॉक्टर एमेस परवाज के द्वारा लाइफ केर सेंटर में जंडो तोलन का कार्यक्रम किया गया इस कार्यक्रम के उपरांत लाइफ केर सेंटर का उद्घातन भी किया गया इस दौरान सोनो प्रक्षंट के अंचल कार्याले के प्रक्षंट विकास पदाधिकारी, सोनो थाना कि थाना अध्यक्ष, जमुई के शिशु रोग विशेशग या डॉक्टर एसन ज्जा, दंची कित्सक डॉक्टर सुमित राज, नेत्र विशेशग यामित कुमार संयुक रूप से उद्घाटन में शामिल हुए। इस मौके पर शिक्षाविद अरुन देव राज, कामदेव सिंग के साथ समाच से वी बिंदु कुमार कश्य पुपस्थित थे। भारत मदा की जै। इस गरीबों के लिए जो हॉस्पिटल फुली है, इस पे उसका उडगाटन करके एक गरीबों के लिए उमीद की किरन जागी होगी यह हॉस्पिटल। उमीद है कि हम लोग खड़े उतरेंगे और मानों सेवा के लिए अपनी बचन बंत हैं। तो मैं आगड़ा करूंट आपने अउनेबल चीप गेस्ट्रों से के लिए जाटन करूंगाए। इस दुनिया से चली गई मैं बाप मापो बहुत जादा प्यार करता था बहुत जादा बाप तो बच्पन में चले गए और माने जब हमें बहुत पड़ाया लिखाया और बहुत महनद किया है। तो मैंने यह सोचा था कि एक साल हो गई कुछ करना चाहिए। तो उसके फेश में यह कहा कि एक एसी हंस्पिटल होनी चाहिए जिसमें मल्टी डिजीज के डॉक्टर्स आयं और डॉक्टर्स कॉलिफाइड डॉक्टर्स हों या करू कि समझे कोई यह पर हो। तो मैंने यह किया कि सब डॉक्टर लोगों से जाके कंसर्ट किया कि सर ऐसा है कि आप भी रॉजमटा की जिंदगी में तो लोग कमाते ही हैं मगर सर एक ऐसा दीन होना चाहिए कि एक दिन आप अपना कम से कम पिट्रॉल खर्च पर करके और गरीबों की साहता की है मैं रीनी हूँ डॉक्टर एसेन जाका उनोंने दित्रट किया और कहा कि कि चलो हम सब डॉक्टर लोगों को बोलते हैं और सही मानों में उन्होंने महनत किया और सब लगभग डॉक्टर जो बोर्ड में लगी है सब लोग तयार हो गए और उनको समय लिए कि हम लोग केवल तेल की खर्च पर हम लाते हैं और ऐसे पचीस रुपए आउट बोर की टिकट हम लोगों ने रखा है आउट बोर की टिकट पचीस रुपए होगी और गरीबों की एलाज होगी संभावता कोशिश ये की गई है चुके फैक्टरी तो अप सब्सक्राइब कर दोनों की जनता काफी खुश है और सुभाई के साली है कि ग्रामी छेत्रों में इस तरह की सुद्गाव कुलब्द कराई गई है और मैं डाक्टर साहिब को बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि एसन जहाज जैसे आदमी यहां बैठेंगे और पचीस रुपईया एक मामूली फीस है उसमें अभी डाक्टर साहिब ने बताया कि हम दवाती भी वस्ता करने जा रहे हैं तो यह काफी खुदकिस्मत है सोनो इलाके का की गरीबों के लिए कि उनका इलाज यहीं हो जाएगा जो बहुत दूर दूर तक भटकते थे और में क्या कटनाई होती है सबको पता है और मैं इनकी सुङकावना अभीक्त करता हूं और इनकी सुङकावना के साथ साथ ग्रामीनों की खुसकवरी का हमें भूंत गर्व है कि ग्रामीनों के लिए जो इनोंने कहा किया बहुत-बहुत धन्यवाद झाल झाल